टी एम सी नेता महुआ मोइत्रा को ई डी ने समन भेजा है। अब ये माना जा रहा है कि महुआ मोइत्रा की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। उन्नीस फरवरी को पूछताछ के लिए उनको तलब किया गया है। कैश फॉर क्वेरी मामले में ये पूछताछ होनी है, तो दिल्ली ऑफिस में पूछताछ होगी। महुआ मोइत्रा टी एम सी सांसद रही हैं और ऐसे में आप जानते हैं कि किस तरीके से उनकी मुश्किलें पहले से ही बढ़ चुकी हैं। लेकिन ये कह लीजिए कि ये थमने का नाम इससे नहीं ले रही हैं क्योंकि जो सवालों का सिलसिला है वो खत्म नहीं हो रहा है। जो जवाब उनकी तरफ से अधिकारियों को दिए जा रहे हैं उससे ई डी के अधिकारी संतुष्ट नहीं है। इससे पहले जब उनसे सवाल किया गया तो खूब बवाल हुआ और उन्होंने तमाम आरोप भी लगाए थे, आपको याद होगा। लेकिन अब देखना होगा कि क्या महुआ मोइत्रा की तरफ से जो जवाब दिए जाते हैं, जो ई डी के अधिकारी हैं वो उनके जवाबों से संतुष्ट होते हैं या फिर से कोई हंगामा देखने के लिए मिलता है।
और चलिए आगे बढ़ लेते हैं। हेमंत सोरेन की ईडी रिमांड पूरी हो चुकी है। रिमांड पूरी होने के बाद भेजे गए जेल। जमीन से जुड़ी मनी लॉन्ड्रिंग मामले में गिरफ्तारी हुई है। इकतीस जनवरी को गिरफ्तार हुए थे। पूछताछ में सोरेन का सहयोग नहीं मिला, ये बात कही जा रही है। प्रिया।
आगे बढ़ेंगे। टी एम सी सांसद मिमी चक्रवर्ती ने इस्तीफा दे दिया। ममता बनर्जी को अपना इस्तीफा सौंपा। स्थानीय नेताओं से मतभेद है, राजनीति मेरे बस के नहीं। मिमी चक्रवर्ती, आपको याद होगा कि जब चुनाव वो लड़ रही थी तो उस वक्त काफी सुर्खियों में आई थी और बंगाल की मशहूर एक्ट्रेस हैं मिमी चक्रवर्ती, जिन्होंने टी एम सी ज्वाइन किया था और टी एम सी की सांसद रही और अब उन्होंने इस्तीफा दे दिया और स्थानीय नेताओं पर उन्होंने आरोप लगाया और कहा है कि मतभेद है और इसी कारण से वो इस्तीफा दे रही है और उसके बाद अपना इस्तीफा उन्होंने सौंप दिया और ये भी कह दिया कि राजनीति मेरे बस के नहीं। अब संभवतः वो जो एक्टिंग करियर में आज जिस तरीके से आगे बढ़ रही थी उसको एक बार फिर से वो कंटिन्यू करें।
दैनिक भास्कर में हेडलाइन है, तृणमूल पहली बार की सांसद मिमी चक्रवर्ती ने ममता को सौंपा इस्तीफा। जादवपुर लोकसभा सीट से पहला चुनाव जीतने वाली मिमी ने सोमवार दोपहर विधानसभा भवन में तृणमूल अध्यक्ष और पश्चिम बंगाल की सी एम ममता बनर्जी से मुलाकात की और मुलाकात के बाद मिमी ने बताया कि मैंने मुख्यमंत्री को तेरह फरवरी को इस्तीफा दिया था, उनसे अनुमति मिलने के बाद मैं लोकसभा अध्यक्ष को इस्तीफा सौंप दूंगी, उनकी तरफ से कहा गया है। आगे बढ़ते हैं खबरों में और बंगाल बी जे पी अध्यक्ष सुकांत मजुमदार पर लाठीचार्ज का मामला। बंगाल के chief secretary, D G P, D M, S P तलब हुए। लोकसभा की प्रिविलेज कमेटी ने तलब फिलहाल उनको किया है। इस पूरे मामले को लेकर अब लगातार हम देख रहे हैं कि बंगाल के chief secretary, D G P, D M और एस पी को तलब किया गया और लोकसभा की प्रिविलेज कमेटी ने फिलहाल उनको तलब किया है।
तो वहीं पूर्व P M H D Deve Gowda Manipal अस्पताल में भर्ती हैं, ये जानकारी मिल रही है। सांस की बीमारी और पेशाब में संक्रमण के चलते उनको अस्पताल में भर्ती कराया गया है। तीन दिनों से बुखार और खांसी के साथ उनको ये दिक्कत हो रही थी। हालत उनकी फिलहाल स्थिर है, चिंता की कोई बात नहीं है, ऐसा डॉक्टर सी एन मंजुनाथ की तरफ से कहा गया है। तो पूर्व प्रधानमंत्री देवगौड़ा की तबीयत सही नहीं है, अस्पताल में उनको भर्ती कराया गया है। एक नहीं, उनको तमाम दिक्कतें हो रही है जिसकी वजह से उनको अस्पताल में भर्ती कराया गया। हालांकि रात की बात एक कहा जा रहा है कि अभी उनकी हालत स्थिर है, चिंता की ज्यादा कोई बात नहीं है। पूजा।
और चलिए आगे बढ़ रहे हैं। राम मंदिर पर बीजेपी प्रस्ताव लेकर आएगी। बीजेपी के अधिवेशन में राम मंदिर को लेकर प्रस्ताव, सोर्सेज के हवाले से जानकारी है। बीजेपी का राष्ट्रीय अधिवेशन सत्रह और अठारह फरवरी को होगा और बीजेपी के राष्ट्रीय अधिवेशन को लेकर ये जानकारी है। राम मंदिर पर प्रस्ताव बीजेपी लेकर आएगी। बीजेपी के अधिवेशन में राम मंदिर को लेकर प्रस्ताव होगा। बीजेपी राष्ट्रीय अधिवेशन सत्रह और अठारह फरवरी को है। इसी अधिवेशन में राम मंदिर का प्रस्ताव होगा। देखिए दो हज़ार चौबीस का चुनाव बिल्कुल सर पर है और राम मंदिर के निर्माण कार्य के साथ ही उद्घाटन के बाद से लगातार एक बात तो स्पष्ट है, अभी तक के तमाम आप जितने भी प्रयास देखें उसमें आपने संसद के अंदर भी धन्यवाद प्रस्ताव को देखा, क्या राम मंदिर की पूरी अपनी संघर्ष यात्रा रही उसको भी, उस पर भी सभी लोगों ने बात रखी। हालांकि अब सबसे बड़ा सवाल ये बना हुआ है कि दो हज़ार चौबीस के चुनाव में ये मसला कितना ज़्यादा इफेक्टिव रहता है बीजेपी के लिए। लेकिन देखिए जो अपना बीजेपी का आकलन है उससे ये तो समझ में आता है कि राम मंदिर को लेकर उनका ये अपना आकलन है कि राम मंदिर से बहुत बड़ी जीत बीजेपी की ओर होने जा रही है। शायद ये भी एक बड़ी वजह है कि हर मौके पर राम मंदिर का जिक्र होता है, संसद के भीतर, संसद के बाहर, हर नेता की जुबान पर। प्रिया।
बिल्कुल, और मीडिया रिपोर्ट्स में तो ये भी कहा जा रहा था कि इस अधिवेशन में संभवतः मथुरा को लेकर के भी कोई प्रस्ताव भारतीय जनता पार्टी की तरफ से लाया जाए। बहरहाल आगे बढ़ेंगे। चेन्नई की कोर्ट ने डी एम के नेता सेंथिल की याचिका को खारिज कर दिया। पी एम एल ए मामले में आरोप तय करने पर रोक लगाने की मांग की गई थी। कोर्ट ने सेंथिल को न्यायिक हिरासत आ, उनकी बढ़ा दी है, तो ये सेंथिल के लिए एक झटका है। डी एम के नेता ने दरअसल कोर्ट का रुख किया था और आरोप तय करने पर रोक लगाने की मांग की गई थी और इस दौरान कोर्ट ने आ, कई महत्वपूर्ण टिप्पणियां भी की, लेकिन कुल मिलाकर के उनकी मुश्किल एक बार फिर से बढ़ रही है और अब उनकी तरफ से क्या कुछ कदम उठाया जाता है, क्या अगला एक्शन होगा, वो देखना बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण। लेकिन फिलहाल उनकी जो न्यायिक हिरासत है वो बढ़ा दी गई। महिमा।
बिल्कुल, अगर देश विदेश के सेगमेंट को हम देखें तो अखबारों में एक और खबर का जिक्र है, वो है ग्रीस से। ग्रीस ने समलैंगिक विवाह को वैध बनाया है फिलहाल, और इसकी जानकारी आपको देंगे। पी एम ने कहा कि गंभीर असमानता अब खत्म होगी। फिलहाल देखिए ये टिप्पणी उनकी तरफ से की गई है। खबर ग्रीस से, जहां पर समलैंगिक विवाह को अब वैध बताया गया और उनके वहां पर जो प्रधानमंत्री उनकी तरफ से टिप्पणी भी इस पूरे मामले को लेकर की गई है।
तो वहीं बात रूस की भी कर लेते हैं। रूसी वैज्ञानिक कैंसर वैक्सीन बनाने के बेहद करीब हैं और जल्द ही लोगों को इसकी वैक्सीन भी मिलेगी। रूसी राष्ट्रपति पुतिन ने जानकारी दी कि कैंसर की वैक्सीन बनाई जा रही है और अगर सोचिए ये मुमकिन हो जाएगा, क्योंकि कहा जा रहा है कि जो रूसी साइंटिस्ट हैं वो इसके बेहद करीब है, तो कितनी बड़ी सहूलियत लोगों को होगी। क्योंकि आज का जो रेशियो हम देखते हैं, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो जिन्हें कैंसर हो जाता है, इसकी वजह से अपनी जान गंवा देते हैं, लेकिन अगर वैक्सीन इसकी बन जाती है तो ना सिर्फ रूस के लिए बल्कि पूरे विश्व के लिए ये एक बहुत बड़ी उपलब्धि होगी।
और चलिए आगे बढ़ते हैं, बात होगी रिहायशी इलाकों की, जहां पर कोचिंग सेंटर रिहायशी इलाकों के अंदर अगर कहीं पर हैं तो उन कोचिंग सेंटर्स को हटाया जाएगा। बीस से ज़्यादा स्टूडेंट वाले जो कोचिंग है वो रिहायशी इलाकों से हटेंगे। दिल्ली हाई कोर्ट का आदेश है कमर्शियल स्पेस में क्लास लगाएं। देखिए, हमने कई बार देखा कि आपको याद होगा जो कोचिंग क्लासेस चल रही थी उनको लेकर अलग अलग गाइडलाइंस जारी हुई हैं पिछले कुछ दिनों में, क्योंकि आपने ये भी देखा कि कई दफ़ा बच्चे अंदर फंस गए, आग लग गई, जान बचाने में बच्चों की काफ़ी मुश्किलें हुई। उसके बाद ये क्लियर हुआ कि काफ़ी सारे नियमों को ताक पर रखकर कोचिंग सेंटर्स चलाए जा रहे हैं। अब कोचिंग सेंटर्स को लेकर जो नई गाइडलाइंस आई है उनके तहत में रेजिडेंशियल इलाके के अंदर अगर कोई भी कोचिंग सेंटर चलता है, वहाँ पर बीस से ज़्यादा स्टूडेंट हैं, तो अब ये एक्टिविटी नहीं हो पाएगी। दिल्ली हाई कोर्ट ने कहा है कि कमर्शियल स्पेस में ही आप जाकर क्लास लगाएं। तो रेजिडेंशियल एरिया के अंदर अब नो कोचिंग सेंटर, उनको कमर्शियल एरिया में ही अपना कोचिंग सेंटर चलाना होगा।
बिल्कुल, और पूजा ने बहुत अच्छे तरीके से बताया कि किस तरीके से ऐसी घटनाएं पहले भी सामने आ चुकी हैं। मेरे पास इस वक्त दैनिक जागरण और यहाँ पर जो हेडलाइन है वहाँ पर लिखा है कि आवासीय क्षेत्र से बाहर हो बीस से अधिक छात्रों वाले कोचिंग सेंटर। दरअसल इस पूरे मामले में कोचिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया की तरफ से एक याचिका दायर की गई थी जिस पर सुनवाई हो रही थी। आगे बढ़ेंगे, आंध्र प्रदेश की बात, शेरों के साथ बाड़े में सेल्फी लेना महंगा पड़ गया। तिरुपति जू में सेल्फी लेने शेरों के बाड़े में एक व्यक्ति घुस गया। शेर के हमले में उसकी मौत हो गई। मृतक की पहचान प्रहलाद गुर्जर के तौर पर हुई है। राजस्थान के अलवर के बानसूर का रहने वाला ये मृतक बताया जा रहा था, जो कि वहां पर पहुंचा और शेरों के साथ वो सेल्फी लेना चाहता था। इससे पहले भी कई घटनाएं सामने आती हैं जहां पर जू में कैसे जानवरों की तरफ से लोग शिकार बने हैं उसकी बानगी हुई है। लेकिन इस घटना में व्यक्ति की लापरवाही देखने को मिलती है, क्योंकि वो शेर के साथ सेल्फी लेना चाहता था और इसी वजह से वो शेर के बाड़े में जाकर के दाखिल हो गया। इसी दौरान जब वो बाड़े में पहुंचा तो शेर ने उस पर हमला कर दिया, जिससे व्यक्ति की जान चली गई है। वो व्यक्ति राजस्थान का बताया जा रहा है। हालांकि जू प्रबंधन पर भी सवाल उठ रहे हैं, लेकिन ऐसी लापरवाही महंगी पड़ सकती है, जान तक जा सकती है। महिमा।
बिल्कुल, आगे बढ़ते हैं। ओडिशा से खबर, बौद्ध जंगल में भीषण ब्लास्ट हुआ। माओवादियों की बिछाई बारूदी सुरंग में ब्लास्ट हुआ और ब्लास्ट में सेना के कई जवान घायल हो गए हैं। एस ओ जी जंगल में सर्च ऑपरेशन टीम चला रही थी। कुछ जवानों की हालत गंभीर बताई जा रही है, जिनका इलाज इस वक्त अस्पताल में चल रहा है। लगातार इस तरह की खबरें आप कई बार देखते होंगे। तस्वीरें हमने आपको इससे पहले भी जागो भारत में दिखाई थी, जब एक सुरंग छत्तीसगढ़ की मेरे ख्याल में वो सुरंग थी और जहां पर सर्च ऑपरेशन के दौरान टीम गई तो उनको उस सुरंग के बारे में पता चला कि उड़ीसा से खबर इस वक्त आपको बता रहे हैं, बहुत जंगल में भयंकर ब्लास्ट हुआ और कुछ जवानों की तो हालत बहुत ही ज्यादा गंभीर इस वक्त बताई जा रही है। माओवादियों की तरफ से बारूदी सुरंग बिछाई गई थी, जिसमें कि फिलहाल ब्लास्ट की खबर मिल रही है और सेना सर्च ऑपरेशन के लिए चली हुई थी, जा रही थी और उसी दौरान यहाँ पर एक खबर सामने आई जिसमें कुछ जवानों की हालत अब बहुत ज्यादा गंभीर है।
आगे बढ़ेंगे। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो ज़रूरतमंदों को अपने ऑर्गन डोनेट कर देते हैं और अब ऐसे लोगों को जो ऑर्गन डोनेट करेंगे उनको राजकीय सम्मान दिया जाएगा। ओडिशा सरकार ये राजकीय सम्मान उन लोगों को देगी। सी एम नवीन पटनायक ने इस बात का ऐलान किया है। उनकी तरफ से बात कही गई है, अंगदान का निर्णय लेना साहसी और महान कार्य है। ब्रेन डेड के ऑर्गन डोनेट किए हैं और ऐसे में छह लोगों की जान बची है। समझिए कि आ, अगर कोई ऑर्गन किसी इंसान के काम का नहीं है और वो उसे डोनेट कर देता है तो जो बाकी ज़रूरतमंद इंसान है, ना सिर्फ उसकी, तमाम ऐसे लोग हैं जिनकी जान बच सकती है। और इसीलिए उड़ीसा सरकार की तरफ से ऐलान किया गया है कि ये एक साहसिक कदम होता है, हर कोई इसे नहीं कर पाता और ऐसे लोगों को राजकीय सम्मान दिया जाएगा। शायद इसके बाद और लोग सामने आएंगे। ब्रेन डेड के ऑर्गन डोनेट किए और ऐसे में छः लोगों की जान बच गई है, यानी कि एक व्यक्ति ने छः लोगों की जान बचा दी है जो ऑर्गन उसके काम का नहीं था। और इसीलिए इसे और ज़्यादा आगे बढ़ाने के लिए प्रोत्साहन के तौर पर यह माना जा रहा है कि राजकीय सम्मान ऐसे लोगों को दिया जाएगा।
देखिए, जाहिर तौर पर ब्रेन डेड के ऑर्गन डोनेट किया गया और छह लोगों की जान बची है। होता यह है कि लोगों से आजकल अपील भी की जा रही है कि आप लोग अपने ऑर्गन्स को डोनेट करें। होता क्या है कि ब्रेन डेड की सिचुएशन में आपके जो ऑर्गन्स होते हैं, आपके जो बॉडी ऑर्गन्स होते हैं, उनको अगर आप डोनेट करते हैं तो मान लीजिए अलग अलग जो आपके ऑर्गन्स हैं वो लोगों को ज़िंदगी दे सकते हैं। जैसे आपने पहले ये देखा कि रक्तदान महादान, ऐसे ही आज अंगदान को भी महादान के तौर पर प्रमोट किया जा रहा है। इसलिए लोगों से बार बार अपील सरकारें भी करती हुई नजर आती हैं और ये राजकीय सम्मान जाहिर तौर पर लोगों को मोटिवेट कर सकता है इस दिशा में कि वो भी अपने ऑर्गन को डोनेट करें। आगे बढ़ते बात करेंगे स्पीकर नार्वेकर का एन सी पी बनाम एन सी पी पर बड़ा बयान, कहा कि संविधान के दसवें शेड्यूल को हथियार बनाने की कोशिश हुई है, अपनी पार्टी में विद्रोह दमन के लिए उपयोग किया गया, अलोकतांत्रिक दल बदल के विरुद्ध किया जाना चाहिए था दसवें शेड्यूल का उपयोग। इंडियन एक्सप्रेस के हवाले से खबर है। देखिए, इलेक्शन कमीशन ने पहले कह दिया कि अजीत पवार के पास ही असली आ, उनकी पार्टी एन सी पी है और दूसरी तरफ अब बात आई स्पीकर नार्वेकर की, उनकी ओर से ये कहा गया कि एन सी पी बनाम एन सी पी पर जब उन्होंने स्टेटमेंट दिया तो उन्होंने कहा कि संविधान के दसवें शेड्यूल को हथियार बनाने की कोशिश हुई है, अपनी ही पार्टी में विद्रोह के दमन के लिए इसका उपयोग किया गया, अलोकतांत्रिक दल बदल के विरुद्ध किया जाना चाहिए था दसवें शेड्यूल का उपयोग। वो इस बात का जिक्र करते नजर आते हैं। इंडियन एक्सप्रेस की यह खबर है। प्रिया,
चलिए आगे बढ़ते हैं और बंगाल में कांग्रेस और सी पी I am करेंगे सीट शेयरिंग पर वार्ता। सी पी एम के बंगाल सचिव मोहम्मद सलीम और बंगाल पी सी सी चीफ अधीर रंजन चौधरी की बातचीत होगी। मुर्शिदाबाद में दरअसल गुरुवार को दोनों नेताओं की मुलाकात होने वाली थी। अब जो खबर है वो ये कि कोलकाता में इनकी बात होगी, क्योंकि आपको मालूम है कि बंगाल में टी एम सी ने पहले ही कह दिया है कि वो अकेले चुनाव कंटेस्ट करेगी, तो ऐसे में बचती है लेफ्ट पार्टी और कांग्रेस पार्टी। तो अब उनके बीच में सीट शेयरिंग को लेकर के क्या फॉर्मूला होता है, इस पर सबके निगाहें रहेंगे। इससे पहले मुर्शिदाबाद में चर्चा होने वाली थी, लेकिन अब कोलकाता में बातचीत होगी। महिमा।
बिल्कुल आगे बढ़ते हैं। मार्च से मुंबई अहमदाबाद ट्रेनों को लगेंगे पंख। लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेन की स्पीड होगी एक सौ साठ किलोमीटर प्रति घंटे। रेलवे ट्रैक अपग्रेड के सभी काम पूरे हो चुके हैं। इंडियन एक्सप्रेस में इस खबर को लेकर विस्तार से जानकारी दी गई है। अब मार्च से मुंबई और अहमदाबाद ट्रेनों को पंख लगते हुए नजर आएंगे और जो रेलवे ट्रैक है उनको अपग्रेड यहाँ पर फिलहाल किया जा रहा है। लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेन की अब स्पीड बढ़ते हुए नजर आएगी और जाहिर तौर पर देखिए एक सौ साठ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से जब ट्रेन दौड़ेगी तो लोगों का जो सफर है वो और आसान हो जाएगा।
बिल्कुल सफर आसान होगा। बात महाराष्ट्र की कर लेते हैं। महाराष्ट्र विधानसभा में एन सी पी के व्हिप पर संशय बरकरार है। हालांकि अजित गुट के चीफ व्हिप अनिल पाटिल हैं निश्चिंत। वहीं अगले हफ्ते स्पीकर नार्वेकर इस पर फैसला लेंगे। बीस फरवरी से विधानसभा का विशेष सत्र शुरू होगा। इंडियन एक्सप्रेस में खबर छपी है।
और चलिए आगे बढ़ते बात होगी बी एम सी में फाइनेंशियल मिसमैनेजमेंट के एक और उदाहरण की। प्रॉपर्टी टैक्स के सालाना टारगेट आठ सौ करोड़ रुपए का सिर्फ सत्रह दशमलव सात फीसद ही कलेक्ट हुआ है। सिर्फ आठ सौ करोड़ रुपए के टैक्स रेवेन्यू से बी एम सी के कई विकास कार्य प्रभावित होंगे। बृहन मुंबई म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के दो सौ से ज़्यादा स्टाफर्स हैं चुनावी ड्यूटी पर। इंडियन एक्सप्रेस के हवाले से यह खबर है जिसमें बी एम सी में फाइनेंशियल मिसमैनेजमेंट के उदाहरण का जिक्र किया गया कि किस तरीके से वहां पर फाइनेंशियल मिसमैनेजमेंट हो रहा है और इसका खामियाजा जाहिर तौर पर बी एम सी को झेलना पड़ेगा। प्रिया,
आगे बढ़ते कर्नाटक की बात, जहां पर नीलगिरी पुलिस ने वाहन चेकिंग को तेज कर दिया है। तमिलनाडु से लगी सीमा पर चेकिंग बढ़ा दी गई है। तंबाकू उत्पादों की स्मगलिंग रोकने की कवायद है। हाल ही में तीन हज़ार किलो प्रतिबंधित उत्पाद पकड़े गए थे। इसके अलावा जानकारी यह है कि कक्का नल्ला चेक पोस्ट पर पकड़े गए थे ये बैन प्रोडक्ट्स और इसी के बाद वहां पर जो चेकिंग अभियान है उसको तेज कर दिया गया है। हर आने जाने वाले वाहनों की सघन चेकिंग चल रही है। कोशिश यही है कि अगर इसमें और भी लोग लिप्त हैं तो उन पर उचित कार्रवाई हो सके और इस पूरे नेक्सस को यहाँ पर तोड़ा जा सके, ध्वस्त किया जा सके।
खबरों में आगे बढ़ते हैं। हैदराबाद से खबर आपको बता दें, क्या की रिपोर्ट में जानकारी सामने आई, बढ़ सकती है कालेश्वरम प्रोजेक्ट की लागत और एक लाख सैंतालीस हजार करोड़ से ज्यादा की लागत बताई जा रही है, हो सकती है। अनुमानित लागत इक्यासी हजार नौ सौ ग्यारह करोड़ रुपए थी। कैग ने शुरू से ही प्रोजेक्ट को अलाभकारी बताया है और ऐसे में कैग की रिपोर्ट में ये जानकारी फिलहाल सामने आई।
तेलंगाना हाईकोर्ट का नोटिस, ग्रेटर हैदराबाद नगर निगम को ये नोटिस भेजा गया है। पेड़ों की कटाई पर कोर्ट ने बाकायदा ये नोटिस भेजा है। क्रिकेट मैदान के लिए जो पेड़ है उनको काटा जा रहा है, ऐसे में नोटिस जारी किया गया है। जनहित याचिका पर कोर्ट सुनवाई कर रहा था, जिस दौरान पेड़ की कटाई क्यों की गई उसको लेकर ये नोटिस जारी किया गया है।
और आगे बढ़ते बात होगी कर्नाटक हाईकोर्ट की। बेंगलुरु उपचुनाव निषेधाज्ञा बदली, अब सोलह और बीस फरवरी को सुबह छह बजे से रात के बारह बजे तक नहीं बिकेगी कोई शराब। इन दो दिनों में वोटिंग और काउंटिंग होनी है। पहले कोर्ट ने चौदह फरवरी और बीस फरवरी को घोषित किया था ड्राई डे।
इंडियन एक्सप्रेस के हवाले से ये खबर है और ये खबर है कर्नाटक से, जहां पर हाईकोर्ट ने बेंगलुरु उपचुनाव निषेधाज्ञा को बदला है। सोलह और बीस ये तारीख है फरवरी की, जब सुबह छः बजे से लेकर रात के बारह बजे तक शराब नहीं मिलने वाली है, शराब की बिक्री नहीं होगी। और इन दो दिनों में क्योंकि वोटिंग और काउंटिंग होनी, ये जो तारीख है जिनका जिक्र अभी हमने किया सोलह और बीस फरवरी, तो वोटिंग और काउंटिंग होनी है। पहले कोर्ट ने चौदह फरवरी को और बीस फरवरी को ड्राई डे घोषित किया था। इंडियन एक्सप्रेस के हवाले से खबर है। प्रिया।
आगे बढ़ते तेलंगाना सी एम की सिपाहियों से अपील, नशे की समस्या से निपटने की अपील की मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी ने सिपाहियों को नियुक्ति पत्र इस दौरान सौंपे। तेलंगाना पुलिस में पंद्रह हजार सात सौ पचास नए रंग रूट शामिल हुए हैं और इसी दौरान उन्होंने सिपाहियों से अपील की है। खासतौर पर यहां पर नशे की समस्या से निपटने की अपील की गई और ये भी कहा गया उनकी तरफ से कि किस तरीके से वो आगे बढ़ सकते हैं, किस तरीके से कार्य योजना होनी चाहिए, तमाम बातों का जिक्र किया गया। कार्यक्रम में सम्मिलित होने के लिए पहुंचे थे मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी।
पश्चिम बंगाल से खबर, चार आपको बता दें कि चार बच्चों की मौत पर विवाद हो गया। चोपड़ा से खबर है, टी एम सी ने की गवर्नर सी वी आनंद बोस से मुलाकात और बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस पर लापरवाही का आरोप लगाया। कहा कि बिना इजाजत या अप्रूवल के खुदाई कर रही थी बी एस एफ। गवर्नर से किया पीड़ित परिवारों से मिलने का आग्रह। इंडियन एक्सप्रेस में इस खबर को लेकर जानकारी दी गई है। लेकिन देखिए बड़ी खबर फिलहाल इस वक्त आपकी टीवी स्क्रीन पर पश्चिम बंगाल से, जहां पर बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस पर फिलहाल आरोप लगाए जा रहे हैं और यहां पर टी एम सी ने मुलाकात की राज्यपाल से और कहा कि आप जो पीड़ित परिवार है उनसे मुलाकात करें, उनको ढांढस बंधाएं।
बात पश्चिम बंगाल की कर लेते हैं। पश्चिम बंगाल के एल ओ पी शुभेंदु अधिकारी जाएंगे कोलकाता हाईकोर्ट। पश्चिम बंगाल ने इसी हफ्ते दोबारा संदेश खाली जाने से रोका था और ऐसे में शुभेंदु के साथ गाड़ी में से तीन बी जे पी एम एल ए इसीलिए नहीं था निषेधाज्ञा का उल्लंघन पुलिस द्वारा अवैध रूप से रोके जाने की बात यहां पर रखेंगे हाईकोर्ट के सामने। तो इंडियन एक्सप्रेस की ये खबर है जिसमें इस खबर को प्रमुखता दी गई है।